तीन हफ़्ते से इकट्ठा करी हुई इस मलाई से हम कितना घी निकाल सकते हैं? सबसे पहले इस मलाई को आपको अच्छे से फीट लेना होगा, जिसके लिए आप किसी विद्युत शक्ति यंत्र की भी सहायता ले सकते हो। साथ ही उसमें आपको ठंडा पानी और बर्फ़ भी मिला देनी है और उसे तब तक फीटते रहना है जब तक मक्खन और छाछ अलग अलग नहीं हो जाते। अब इस मक्खन को आपको साफ़ पानी में तीन से चार बार धो लेना है और आपका ढेर सारा मक्खन बनके तैयार हो जाएगा। मक्खन प्रेमियों का कार्य यहीं समाप्त होता है, लेकिन हम इससे अब बनाएँगे घी। बस आपको सारा मक्खन धीमी आँच में पका देना है। कुछ समय पश्चात आप देखोगे कि तरल पदार्थ और ठोस पदार्थ अलग अलग होने लगे पकते पकते ठोस पदार्थ नीचे बैठ जाते हैं और सारा घी ऊपर रह जाता है। अब इसे कपड़े या छन्नी की सहायता से किसी बर्तन में छान लेना और तैयार है आपका ताज़ा घी, जिसकी बाज़ार में कीमत है पाँच सौ रुपए प्रति लीटर।